smriti irani ने बंगाल की पोल खोलकर रख दी। mamata banerjee के राज में बंगाल की व्यथा कही। smriti irani ममता राज में बंगाल के हालात पर बरसी। महिला अपराध मामले में टीएमसी के गुंडों की खिंचाई की। केंद्रीय मंत्री smriti irani अपनी बात को साफ और स्वच्छ तरीके से रखने, स्पष्ट शब्दों में समझाने के लिए विख्यात है। भाषा चाहे अंग्रेजी हो या फिर हिंदी, दोनों में ही निपुणता से बात कर अपना पक्ष रखना बहुत अच्छी तरह से जानती हैं केंद्रीय मंत्री smriti irani. विपक्षियों पर हमने smriti irani को अक्सर बिफरते हुए देखा है। सदन में ही विपक्ष के खिलाफ उनका रौद्र रूप कई बार दिखा है। अब नंबर mamata banerjee का है। उनके शासन में बंगाल में महिलाओं पर हो रहे अत्याचार के खिलाफ smriti irani ने अपनी आवाज बुलंद की है। बंगाल के sandeshKhali में जारी तनाव और महिलाओं के प्रदर्शन के बीच में राज्यपाल ने वहां का दौरा कर वहां के हालात को रूह कपा देने वाला बताया है। और इस पर अब smriti irani का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया है और उन्होंने mamata banerjee को आड़े हाथों लिया है। महिलाओं के खिलाफ हो रहे अपराध पर लगाम न लगाने के लिए mamata banerjee समेत उनकी पार्टी के गुंडों को भी नहीं बख्शा। smriti irani ने mamata banerjee सरकार पर निशाना साधते हुए सवाल पूछा है, पश्चिम बंगाल में कब तक टीएमसी की राज्य प्रायोजित हिंसा से हिंदुओं की बलि चढ़ती रहेगी और हिंदू महिलाओं का बलात्कार होता रहेगा? सुनिए क्या कहना है केंद्रीय मंत्री smriti irani का।
बांग्ला में उन महिलाओं ने पत्रकारों से गुहार लगाते हुए कहा टीएमसी के गुंडों के बारे में, पार्टीर लोक देखे जावे कौन बाड़ीर बहू देखते सुंदर। टीएमसी के लोग घर घर जाकर देखते थे किस घर की कौन सी बहू सुंदर है, के कम बयसी, उम्र में कौन कम है। ये बंगाल की sandeshKhali की महिलाएं पत्रकारों से बांग्ला में कह रही थी कि उनके पतियों को आकर टीएमसी के गुंडों द्वारा बोला जाता, तुमी स्वामी होते पारो किंतु तुम्हार कोनो अधिकार नहीं। जिन औरतों को आइडेंटिफाई किया जाता उनके पतियों से कहा जाता कि तुम इसके पति हो सकते हो, लेकिन अब तुम्हारा इस औरत पर कोई अधिकार नहीं है।
इन बांग्ला की
सुना आपने क्या व्यथा सुनाई है बंगाल की महिलाओं ने बंगाली भाषा में, जिसका अनुवाद यहां BJP कार्यालय में केंद्रीय मंत्री smriti irani ने सुनाया है। आगे सुनिए।
নিয়ে চলে যাবে রাতের পর রাত, उठाकर ले जाते थे रात दर रात। যতক্ষণ তাদের মনটা না ভরবে ততক্ষণ তোমার রেহাই নেই। जब तक टीएमसी के इन गुंडों का मन नहीं भरता था तब तक इन औरतों को रिहा नहीं किया जाता था। ये आरोप है जो sandeshKhali की दलित, जनजातीय, मच्छीमार समाज और किसान परिवार की महिलाओं ने मीडिया के वहां पर लोकली पत्रकारों से गुहार लगाते हुए कहा।
फिर smriti irani ने उस शख्स के बारे में सीधा mamata banerjee से ही सवाल किया है जिसने महिलाओं को प्रताड़ित करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, खासकर हिंदू महिलाओं।
ये कहना है कि विशेष रूप से हिंदू परिवारों में आकर महिलाओं को टीएमसी के गुंडे चिन्हित करके जाते, जो वहां का प्रमुख ममता बंदोपाध्याय का प्रतिनिधि है, उसका नाम है Sheikh shahjahan. अब तक Sheikh shahjahan के बारे में मीडिया में यह प्रश्न होता था कि ये Sheikh shahjahan कौन है। मीडिया के बंधुओं से कहना चाहती हूं कि Sheikh shahjahan का नाम आपने तब सुना होगा जब sandeshKhali में ईडी के अफसर गए तो 1000 गुंडों ने उन अफसरों पर पत्थरबाजी की और ईडी को विवश होकर एक स्टेटमेंट देना पड़ा कि उनके 3 अफसरों पर जानलेवा हमला किया गया। ये वो Sheikh shahjahan हैं। अब तक लोग पूछ रहे थे Sheikh shahjahan कौन है, आज प्रश्न उठता है ममता बंदोपाध्याय Sheikh shahjahan कहाँ है।
फिर mamata banerjee हिंदुओं पर कैसे ज्यादती करती हैं, इसकी कहानी भी smriti irani ने सुनाई है।
हिंदू नरसंहार पर सौदा कर ममता बंदोपाध्याय अपना सत्ता का साम्राज्य चला रही है, तो हम सब जानते हैं। घर घर जाकर ममता के गुंडे अब छोटी उम्र के हिंदू परिवार की बहुओं को उठवाकर उनका बलात्कार हो रहा है, उस पर ना कुछ कहती हैं और कहने वालों को विधानसभा से सस्पेंड करा देती हैं। ये अंधा राज चल रहा है।
sandeshKhali की महिलाएं आपसे गुजारिश कर रही हैं कि उनकी व्यथा को समझे और पूछे, where is Sheikh Shahjahan?
अब जब हिंदू महिलाओं की बंगाल में प्रताड़ना की जा रही है तो इस पर आवाज तो बुलंद होनी ही होगी। BJP ने शुरुआत कर दी है और अब इसी मुद्दे को उठाकर mamata banerjee को रोकना चाहती है BJP. और अब Sheikh shahjahan का तो पता लगाए बिना BJP चुप नहीं बैठेगी। Sheikh shahjahan कहाँ है, इसको लेकर अभी मामला यहाँ शांत नहीं होगा। और फिर विपक्षी दल भी जहां इसे एक बात को लेकर चुप्पी साधे बैठे हैं, तो उनको भी smriti irani ने तबीयत से आड़े हाथ लिया है। smriti irani ने राहुल गांधी और इंडिया अलायंस में शामिल अन्य विपक्षी दलों पर निशाना साधा है। कहा है, mamata banerjee इस पर चुप्पी साधे हुए हैं, देश में न्याय यात्रा निकालने वाले चुप हैं और गठबंधन की बात करने वाले भी चुप हैं। आखिर ये चुप्पी क्यों? जब देश के एक राज्य में महिलाओं का बुरा हाल है, महिलाएं प्रताड़ित की जा रही हैं, रातों रात उठा ली जा रही हैं, तो इस पर हर बात पर आवाज उठाने वाली कांग्रेस के नेता आखिर चुप क्यों बैठे हैं? इन घटनाओं के बाद राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने भी वहां का हाल सुनाया था। उन्होंने इन महिलाओं की व्यथा को सुनाया था। कहा था, sandeshKhali की घटना किसी सभ्य समाज में होने वाली सबसे बुरी घटना को दर्शाती है। वहां महिलाओं को परेशान किया जाता है, उन पर हमला किया जाता है। सत्तारूढ़ सरकार को दृढ़ता से और प्रभावी ढंग से इस मुद्दे पर कार्य करना होगा। लेकिन कार्य तो तब होगा जब कोई महिलाओं को न्याय दिलाने में दिलचस्पी लेगा। तभी तो BJP विधायक और पश्चिम बंगाल विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष शुभेंदु अधिकारी ने भी sandeshKhali में मानवाधिकारों के उल्लंघन का आरोप लगाया है। साथ ही राजभवन जाकर एक ज्ञापन भी सौंपा है। राज्यपाल बोस से sandeshKhali में शांति बहाली की मांग की गई है, क्योंकि sandeshKhali में तनाव चरम पर पहुंच चुका है। अब आपको बताते हैं कि sandeshKhali में इस माहौल के खराब होने की वजह क्या है। क्या है sandeshKhali का पूरा मामला? इस साल की शुरुआत से ही ईडी की टीम sandeshKhali में टीएमसी नेता Sheikh shahjahan के यहाँ छापेमारी के लिए पहुंची थी। तब शेख के समर्थकों ने ईडी की टीम पर हमला बोल दिया था। इस घटना के बाद राज्य में कुल 3 एफआईआर दर्ज की गई थी। कोलकाता हाईकोर्ट ने ईडी पर हमले की जांच को सीबीआई को सौंपा हुआ है, लेकिन इसके बाद से ही टीएमसी नेता Sheikh shahjahan फरार है। शेख ने 2 अदालतों में अग्रिम जमानत की अर्जी लगाई है और ईडी के नोटिस को Sheikh shahjahan लगातार अनदेखा कर रहा है। ऐसे में पिछले कुछ दिनों में Sheikh shahjahan की प्रताड़नाओं से तंग आकर sandeshKhali में खूब प्रदर्शन हुआ और अब तो तीखी झड़पें भी हो रही हैं। यही की महिलाओं ने आरोप लगाया है कि स्थानीय टीएमसी नेता Sheikh shahjahan और उसका गिरोह महिलाओं का यौन उत्पीड़न करता है, साथ ही जमीन के बड़े हिस्से पर भी बलपूर्वक कब्जा करता है। महिलाओं ने फरार Sheikh shahjahan की जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग की है। अब देखना दिलचस्प होगा कि Sheikh shahjahan कब तक मिलता है और इस पर बंगाल के सीएम mamata banerjee का मुंह खुलता भी है या बंद रह जाता है। इस बारे में आपके विचार हमें कमेंट कर जरूर बताएं।